Audio Jungle.
उत्तर प्रदेश के चुनाव में जनता ने सबसे ज़्यादा समाजवादी पार्टी को समर्थन दिया। भारतीय जनता पार्टी को हरा दिया। इसीलिए पूरे प्रशासन को लगा करके और भारतीय जनता पार्टी ने अपने गुंडों को आगे कर करके जो बहुमत का था, जनमत था, उसका अपमान किया है। ये जनता देख रही है और समय आने पर जनता एक बार फिर इन्हें उखाड़ फेंक देगी।
अखिलेश जी एक सवाल है जिस वक्त हम लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं उस वक्त मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी एक जनसंख्या नियंत्रण कानून पेश कर रहे हैं।
पुलिस अधिकारियों का जो बयान आया जिसमें कहा गया कि
उस पर क्या कहेंगे और ये कह रहे हैं कि वो सभी वर्गों को ध्यान में रखकर बनाया जा रहा है।
अखिलेश जी पुलिस के तमाम बड़े अधिकारियों का जो बयान आया उसमें उन्होंने कहा कि सिर्फ कई जिलों में झड़पें हुई। तो जिस तरह से जो हिंसा की तस्वीरें आप बता रहे हैं सामने आई वहाँ पर लोगों ने भी देखी। अब पुलिस के अधिकारियों के इस बयान को आप किस तरह लेते हैं? क्योंकि।
अगर पुलिस पिट रही हो, पत्रकार पिट रहे हों और पुलिस अपने लोगों को न बचा पा रही हो, एसपी सिटी का वो कथन, उनका कहना, सरकार को स्वयं संज्ञान लेकर के उन दोषी लोगों के खिलाफ कार्रवाई कर देनी चाहिए। अगर एसपी सिटी उस समय कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के जिलाध्यक्ष, भारतीय जनता पार्टी के विधायक, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता बम चला रहे हैं, पत्थरबाजी कर रहे हैं, पीट रहे हैं, मुझे थप्पड़ मारा है, अगर पुलिस उस समय हाथ खड़े कर लेगी तो आप किससे उम्मीद करोगे न्याय? क्या ये वरिष्ठ अधिकारियों को शोभा दे रहा है कि उनके ही, उनका ही सहपाठी, उनका ही सहयोगी इस तरीके से अपमानित हो रहा हो? और सवाल भारतीय जनता पार्टी से आज पहली बार है। भारतीय जनता पार्टी ने अपना संकल्प पत्र बनाया और अगर संकल्प पत्र देखेंगे, उस संकल्प में ये योगी जी नहीं थे। जो उनका संकल्प पत्र बना है उसकी अगर तस्वीरें देखेंगे तो उसमें योगी जी नहीं थे तस्वीर में, भारतीय जनता पार्टी के भी सदस्य नहीं है। उनसे पहला सवाल यह है कि भारतीय जनता पार्टी ने अपना संकल्प पत्र जारी किया, भारतीय जनता पार्टी ये बताए कि आज किसान की आय क्या है। लगातार जब डीजल, पेट्रोल, खाद, कीटनाशक दवाइयां, बीज सब कुछ महँगा हो रहा है, आज किसान की आय क्या है? और जो वादा किया था जनता को, किसानों को, कि 2022 तक किसान की आय दोगुनी हो जाएगी, उन्हीं का घोषणा पत्र मैंने, मेरे हाथ में है, उन्हीं का संकल्प पत्र मेरे हाथ में है। जो पहले पन्ने में कृषि विकास का बने आधार में जो आखिरी बिंदु है, आखिरी सवाल, वो यही है कि 2022 तक उत्तर प्रदेश के किसानों की कृषि आमदनी को दोगुना करने के लिए एक विस्तृत रोड मैप तैयार किया जाएगा। ये भारतीय जनता पार्टी का संकल्प पत्र है। इसीलिए जो सवाल आपने पूछा है, भारतीय जनता पार्टी इन सवालों का जवाब नहीं देना चाहती है। उन्होंने अपना घोषणा पत्र, संकल्प पत्र कूड़ेदान में फेंक दिया है। इसे भारतीय जनता पार्टी को सबसे पहले ये बताना चाहिए कि साढ़े चार साल में आपने कौन सा रोड मैप तय किया था जिससे किसान की आमदनी दोगुनी हो गई है, और भारतीय जनता पार्टी सरकार में है ये बताए कि आज किसानों की आय क्या है।
अखिलेश जी
और जिस दिन भी प्रेस होगी भारतीय जनता पार्टी से मैं सवाल पूछूँगा। ये पहला सवाल है भारतीय जनता पार्टी सरकार के लिए, क्योंकि दिल्ली में सरकार उनकी है, उत्तर प्रदेश में सरकार उनकी है। अभी एक लाख करोड़ रुपया भी मंडियों के लिए आया है, जबकि साढ़े चार साल में जो पूरी
साल बाईस में समाजवादी पार्टी चुनाव की तैयारी कर रही है और अभी जल्दी आपकी संजय सिंह जी से मुलाकात हुई थी और ओवैसी से मुलाकात हुई थी। क्या मायने है इसके?
नहीं, कुछ लोगों से मुलाकात नहीं है, कुछ लोगों से हुई है।
संजय सिंह से हुई तस्वीरें हैं वो भी है तस्वीरें हैं।
दो दो हजार बाईस उसी की शुरुआत है कि आप देखिए हमारे बगल में डॉक्टर धर्मपाल सिंह जी बैठे हैं और उनके बगल में एक बहुजन समाज पार्टी के बहुत ही सीनियर नेता हैं। इसी तरह समाजवादी पार्टी जोड़ती रहेगी लोगों को, और हमारा जो विकास का रास्ता है, इस विकास के रास्ते पर कोई बहस नहीं है। आप स्वीकार करें न करें, लेकिन आप इस बात को मानते हैं कि यही असली विकास का रास्ता है, क्योंकि हमारे मुख्यमंत्री जी विकास पसंद नहीं करते हैं, इसीलिए दूसरी तरफ ले जाना चाहते हैं। उन्हें तो एक ही आता है, ठोको। नई जेसी जेसीबी एक नई मशीन ले आए हैं, एक जेसीबी मशीन जान गए या ठोको जान गए। उन्हें चलाना आता है जेसीबी मशीन के नहीं आता है, सवाल ये भी एक बड़ा है। खुद अगर बैठा दिया उस पर तो न जाने क्या क्या तोड़ देंगे। इसलिए पहला भारतीय जनता पार्टी से सवाल यही है कि किसानों की आज आय क्या है, और 2022 तक उन्होंने अपने घोषणा पत्र में वादा किया था कि किसानों की आमदनी को दोगुना कर देंगे। अभी किसानों की आमदनी दोगुनी हुई कि नहीं हुई ये सरकार को बताना है।
अखिलेश भैया, ये जो आप मुद्दे उठा रहे हैं, सारे मुद्दे जो आपने बताए हैं, क्या जो बीजेपी नीतियाँ जो लेकर आ रही है वो इसी वजह से लेकर आ रही है कि चीजें हटा दी जाएँ, लोगों का ध्यान ना जाए इस पर।
भारतीय जनता पार्टी ने अपना संकल्प पत्र कूड़ेदान में फेंक दिया है और क्योंकि इस संकल्प पत्र में मुख्यमंत्री जी की तस्वीर नहीं है, इसलिए उन्होंने कूड़ेदान में फेंक दिया इसको। तो ये सवाल पहला है जो उनका सबसे पहला किसानों के लिए लिखा गया, वो हम जानना चाहते हैं कि किसानों की आय दोगुनी कब तक होगी। 2022 के लिए लिखा है उन्होंने।
अखिलेश जी बाहर हो अखिलेश जी बाहर होर्डिंग्स लगे हैं कि सरकार बनने पर 10 लाख युवाओं को जॉब दी जाएगी पहली कैबिनेट में और 300 यूनिट बिजली तो क्या ये घोषणा पत्र का हिस्सा हो गया?
अभी घोषणा पत्र आएगा, इससे ज़्यादा किसानों की मदद, इससे ज़्यादा नौजवानों के रोजगार नौकरी का इंतजाम समाजवादी सरकार करेगी।
फ्री बिजली भी?
मैं तो आपसे कहना चाहता हूँ कि कभी मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि super critical thermal plant, 660 super critical thermal plant कभी उनके मुँह से सुना है कि नहीं सुना है? अगर नहीं सुना है तो वो बिजली के बारे में नहीं जानते।
अखिलेश जी, विपक्ष के बिखरने से ही भाजपा को फ़ायदा मिलता है। एक सवाल मेरा ये है,
विपक्ष की कोशिश होगी, समाजवादी पार्टी की कोशिश होगी ज़्यादा से ज़्यादा दल को साथ ले लें,
गोपाल जी आपके साथ आएँगे? गोपाल जी, गोपाल जी के साथ
सबको लेंगे, जो जो छोटे दल हैं सबको। कई बार मैं कह चुका हूं, फिर रिकॉर्ड कर लो कि सभी दलों को, छोटे दलों को साथ लेने का प्रयास लगातार समाजवादी पार्टी करेगी।
अखिलेश जी, मेरा सवाल ये है, आपने आरोप लगाया कि बीजेपी ने तमाम इस पूरे चुनाव के दौरान तमाम गड़बड़ियाँ की, अगर यही स्ट्रेटजी आने वाले विधानसभा चुनाव में रहेगी तो फिर समाजवादी पार्टी क्या करेगी?
भारतीय जनता पार्टी जनता से नहीं लड़ सकती, जनता बदलाव चाहती है और बदलाव का परिणाम आपने देखा है कि सबसे ज्यादा जिला पंचायत सदस्य समाजवादी पार्टी के जीते थे, आज भी गिनती कर सकते हैं। लेकिन जिस तरीके से भ्रष्टाचार, पैसे का और प्रशासन का इस्तेमाल हुआ है, उससे परिणाम बदले हैं।
आज जन
ये भारतीय जनता पार्टी कहती थी कि नोटबंदी से भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा, लेकिन पूरे उत्तर प्रदेश ने देख लिया है कि जिला पंचायत सदस्यों को और वीडीसीओ को कैसे मनाया।
आज जनसंख्या नीति लेके आ रहे हैं और क्या लगता है कि
मैं उसका जवाब दे चुका हूं, पूरी बात कह के जवाब दे चुका हूं मैं। बाईस तक हजार करोड़ से ज्यादा किसानों का पैसा बकाया है, गन्ना किसानों का।
छोटे छोटे दलों की बात की आपने जोड़ने की, चाचा का दल कब जोड़ रहे हैं अपने साथ?
ए फिरोजाबाद वाले शांत रहे। मैं आपसे सहमत हूं कि ये सरकार में नहीं आएँगे, मैं आपसे सहमत हूं।
ब्लॉक चुनाव में आपने कहा हिंसा हुई, आपने कहा पंचायत में हिंसा हुई, आप बताइए विधानसभा के चुनाव में कैसे आप फिर श्योर होंगे कि उसमें कोई
उत्तर प्रदेश की जनता भारतीय जनता पार्टी को हटाना चाहती है। जनता से ज्यादा संख्या नहीं है इनकी, जनता बदलाव चाहती है।
अखिलेश जी, अभी आपने बोला
ओवैसी ने बिहार में खेल खराब किया था आरजेडी का।
समाजवादी पार्टी में लगातार आ रहे हैं। बीएसपी पूरी खाली होगी उसका नतीजा देखा कि पंचायत चुनाव में भाग नहीं लिए।
अभी भारतीय जनता पार्टी के लोगों के लिए दरवाजा नहीं खोला है, उनकी टिकट कटेगी तो देखिए किधर किधर जाएँगे।
अखिलेश जी अभी आपने
उनकी सूची बन गई है, जब टिकट कटेगी तो वो जानते होंगे कि कितने जाएँगे।
दरवाजे खुले हैं बीजेपी के लोगों के लिए।
इसी तरह हरिओम उपाध्याय जी आ गए क्या? नहीं आ पाए, चलिए कोई बात नहीं, हालाँकि वो नहीं पहुँच पाए हैं।
अखिलेश जी अभी आपने कहा
तो 2022 में भविष्य क्या रहेगा सर बीएसपी का? क्योंकि बीएसपी पूरी खाली हो
भाई मैं किसी दल के भविष्य कैसे तय कर सकता हूँ? हम अपना भविष्य बना रहे हैं।
थोड़ा थोड़ा असदुद्दीन ओवैसी पर रोशनी डाल दीजिए, दो सीटें लेकर आ रहे हैं यूपी में।
और आप, अरे आप खुद सोचिए, कोविड के समय पर क्या हैंडलिंग थी, सरकार क्या कर रही थी, और लॉकडाउन के समय पे क्या नहीं हमने देखा, हमने आपने। और जिन परिवारों के सदस्य चले गए हैं, जिनकी जान चली गई, मामूली सी दवाई मिल जाती, समय पर इलाज मिल जाता, अस्पताल में बेड मिल जाता, ऑक्सीजन मिल जाती, डॉक्टर देख लेते। ये डॉक्टरों का दोष नहीं है, ये सरकार का दोष है, क्योंकि सरकार में मुख्यमंत्री समझते नहीं है कोई चीज़। उन्होंने कहा सब चीज़ें हैं, हर चीज़ ब्लैक हुई। ये सवाल बड़े हैं। और आज जिन परिवारों के सदस्य चलेंगे, आज सरकार ने क्या मदद की है? और इतनी महँगाई होने के बाद, इतनी महँगाई जब हो गई है, तो बताइए रोजगार और के अवसर क्या पैदा किए सरकार ने? ये बहुत बड़े सवाल है। इसलिए केवल एक सवाल आज है, किसान की आय दोगुनी कब होगी?
बस एक आखिरी सवाल अखिलेश जी, आखिरी सवाल, ना जीतूँगा ना, ना जीतूँगा ना जीतने दूँगा।
तुम्हारा आखिरी सवाल कभी नहीं होगा।
असदुद्दीन ओवैसी इसी परिपाटी पर उत्तर प्रदेश में भी आ रहे हैं, बिहार में आरजेडी का खेल खराब किया था, क्या लगता है आपको,
आप उसमें सम, आप खुद समझदार हैं,
आपकी आप आपकी क्या राय है उस पर?
मैं कोई राय नहीं दे सकता इस पर।
खुलकर।
उत्तर प्रदेश की जनता विकास चाहती है, खुशहाली चाहती है। समाजवादी सरकार में जो योजनाएँ विकास कार्य हुए थे वो आज भी सामने दिखाई दे रहे हैं।
अखिलेश जी।
कोविड के समय पर आपके एंबुलेंस ने मदद की और इस सरकार ने एंबुलेंस बंद कर दी है, एंबुलेंस बंद कर दी सरकार ने।
अखिलेश अखिलेश जी एक सवाल अभी जो कोविड का इतना सवाल पूछा जा रहा है ऑपोजिशन में सारी पार्टियाँ कोविड को लेके सरकार को घेर रही हैं। क्या सभी ऑपोजिशन के जितने भी दल हैं क्या वो डेथ ऑडिट की बात कहेंगे या उसको लेके आप लोग आगे बढ़ रहे हैं?
समाजवादी सरकार बनने पर ऑडिट होगा और ऐसे सरकारी अधिकारियों ने जिन्होंने आंकड़ों को छिपाया उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी।
अखिलेश जी
और जिला पंचायत के चुनाव में और ब्लॉक प्रमुख के चुनाव में जिन्होंने अधिकारियों ने अपनी सीमाएँ लांघ गए हैं उनकी भी सूची बनी हुई है।
अखिलेश जी भी दुबग्गा में एटीएस का एक ऑपरेशन चल रहा है, उसमें उन्होंने एक घर को घेरा हुआ है। कह रहे हैं ऊपर कंप्लीट एक sir
मैं उत्तर प्रदेश की पुलिस पर और खासकर बीजेपी की सरकार भरोसा नहीं कर सकता।
let me complete sir. आपको क्या लगता है
किसान आंदोलन का भविष्य।
इसलिए साथ ही मैं दो हमारे साथी जिनका जन्मदिन है उनको बहुत बहुत बधाई, और आप में से बहुत सारे साथियों ने बधाई दी थी, आपका धन्यवाद।
तो सर चुनाव में?